नमश्कार मित्रो मातरानी की जैहो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चनल पर मित्रो आज हम आपको बताएंगे कि सामने वाले की फोटो और धूप से कैसे होता है वशी गरण चुले शुरू करते हैं पर द्यान रहें मास मद्रगा सेवन करके आपके विधी नहीं करनी है और अगर विदी कर्णे मापा समर्त है और वशीदे हमारे आसरम से करवाना चाहते है तो आप बेजिए एक संपर्क कीजे आपकी पूरी सायत अगी जाएगी हमारे संपर्क सुतर आपकी स्क्रीन पर चल लए तो चले में इसी के साथ आते है विधी के उपर ये जो मैं विधी बताने जा रहा हूँ ये बहधी अनोकी और बहधी सरल विधी है कंडे योगी विधी है और इस विधी को कंडे मातर से आप अपने प्रेमी को पूरी तरीके से अपने जीवन में लेके आ सकते हैं अपने जीवन में स्थापित कर सकते हैं और उसको हमेशा के लिए अपना बना सकते हैं देखते हैं कैसे होगी ये विधी तो अब आजाते सबसे पहले विधी की सामगरी के उपर तो सामगरी के रूप में आपको सामने वाले व्यक्ति की फोटो लेनी है जिसका भी आवशी करन करने जा रहे हैं उस व्यक्ति की आपको फोटो लेनी है हमने याप एक आगज का इस्तमाल किया है आपको इसकी जगा उस व्यक्ति का तस्वीर का उपयोग करना है फोटो तीन साल से ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए, सामने देखते वे फोटो होना आवशक है दूसरी सामगरी आपको लेनी है धूप, धूप बत्ती जो आती है वो आपको किसी भी पूजन सामगरी के दुकान में अगरवत्ती जहाँ पे मिलती है या पूजन सामगरी जहाँ पे मिलती है वहाँ पे आपको आराम से उपलब्ध हो जाएगी तीसरी सामगरी के रूप में मित्रों आपको साइड में अपने पास रख लेना है एक माचिस के डिब्बी और एक पात्र रख लेना है पर वो इसमें बीच में नहीं रखना वो साइड में रखना जब आप विधी में उपयोग कर रहे हो अब आ जाते हैं मित्रो विदी के समय के उपर तो समय जो है ये मित्रो विदी का ये रहेगा ब्रह्म मुरत का समय सुवे चार से छे बजे के बीच का जो समय होता है वो समय आपको उपयोग में लेना है उस समय में आपको ये विदी प्रारंब करनी है अक्सरम आपको बताता ह क्या ही हिस्सा होगा अब आपको करना क्या होगा वह मैं बता देता हूं सबसे पहले आपको जो फोटो है उसे कुछ इस प्रकार से अपने सीधे तरफ रख लीजेगा फ्रेंट में अपने सामने रख लीजेगा और यह जो आपने यह लिया है धूप इसको सीधे हाथ में से मित्रो यह तराटक विदी है तराटक करके कैसे वशी करन किया जाता है उसे बताया जाएगा इस विदी के मात्यम से आपको करना क्या होगा फोटो को सामने ऐसे रख लीजेगा और आपके सीधे हाथ में सीधे हाथ में आप अपने दूप को रख लेंगे और कुछ इस प्र कर सकते हैं जरूर ने की हाथ में पकड़ना हो आप अपने सीधे हाथ में सामगरी को ले लेंगे दूसरे हाथ में माला गाउप्यों करके मंत्र की काउंटिंग भी कर सकते हैं फोटो को किसी भी पात्र की साहिता से सीधा खड़ा कर सकते हैं, तो हमने हमें भी माला के आवशक्ता नहीं है, क्योंकि मैं सिर्फ आपको विदी कैसे होती है, वो प्रतिबीम दिखा रहा हूं, तो आपको फोटो को सीधे किसी सामगरी के उपर भी रख सकते हैं, और तरा टक कर सकते हैं और दूसरे हाथ में माला लेके मंत्र की काउंटिंग भी कर सकते हैं मित्रों में मंत्र बोल देता हूँ बहुत ही शक्ति शाली मंत्र है उस मंत्र में शक्ति इतनी असीम है कि उस मंत्र ने हजारों वशी करण किये और आपका भी वशी करण हो जाएगा मित्रों में मंत्र बोल देता हूँ मंत्र है ओम सर्वत्राटकम वश्यम करम सफल कुरू यह मंत्र आपको 200 एकॉन बार बोलने के बाद मित्रों आपको इस धूप को जला लेना है जी हा मित्रों इस धूप को आपको प्रजलित कर लेना है कुछ इस प्रकार से आपको धूप को जला लेना है यह जो धूप हमने जलाई है कुछ इस प्रकार से आप धूप को प्रजलित कर लेंगे और धूप प्रजलित होते समय कुछ समय लेगी तो जितनी देर यह धूप ज ना कुछ और करना, सिरफ त्राटक करना है के वल त्राटक करना अची तरीके सेफोटो का अपने सामने कुछнить इस प्रकार से लग लिजेगा और तराटक करते रहे न जितने देर धूप जल लई हो उस वातावरण में आपको तराटक करना है तो वातावरण में आप तराटक करेंगे तो विद्याय प्रजलित हो जाएगी विद्याय अपना सर दिखाना शुरू करतेगी और धूप पूरी जल जाए जब यह धूप पूरी बन जाए तब आप क्या करेंगे कि ये जो धूब की राख है उसमें ये फोटो की राख मिला देगे फोटो को आपको जला लेना होगा फोटो की राख आप मिला लेंगे अच्छी तरीके से आपको धूब को जलने देना है एक साइड में रखके धूब को उसी वातावरण में आपको बैटना है और इसे ऐसे त्राटक करना है और जब त्राटक कम्पलीट हो जाए धूप पूरी जल जाए और उसकी पूरी राख बन जाए तब आप इस फोटो को जला कर उसकी राख भी उसमें मिला देंगे और फिर आप जो पानी से स्नान करने वाले हैं उसके अंदर यह दोनों की राख को मिला दीजेगा और श्पानी से स्नान कर लीजेगा और स्नान करते समय अपनी मनोकामना जो है वो मनोकामना मांग लीजेगा आपकी विदी वही पर इसमात्त हो जाएगी और जिसका व्यावशिगरन करना चाहते हैं आप यह देखेंगे कि वह व्यक्त इस वीदी में बहुत शक्ति है, इस वीदी ने हजारों वशीगरण किया, आप भी वशीगरण कीजिए, मातरानी आपको जरूर शफल करेगी. मित्रों, अगर आपको लगता है, कि आपके पार्टिन के पहले से कोई काला जादू है, या उसके उपर किसी ने कुछ कर रखा है, तो ये वीदिया उसके उपर असर नहीं करेगी. अगर आपको ये लगता है, तो पहले आप हमें संपर्ख कीजिए, आपको बताया जाएगा कि उसके उपर काला जादू है या नहीं है, और उसका उचिछा वाधान आपको दिया जाएगा. अगर आपको लगता है तो आप हमें वेजिन संपर्क कीजे और आपने पनी समझेटा समतान कराईए इसी के साथ जैमातादी मित्रों अगर आप भी मातरानी को मानते हो तो कमेंट बॉक्स में जैमातादी जरूर लिखे साथ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें चैनल सब्सक्राइब करें अब होती आसान है स्क्रीन पर चले जोते से बदलेजिए उनकी पिक्चर को प्रेस करें आप हमेशा के लिए हमारे साथ जुड़ जाएंगे जैमातारानी की